चतूर तक विचलन इससे पहले हमने अपकिरण ग्याद करने की सीमा रिती का अधिन किया था सीमा रिती अपकिरण ग्याद करने की गणितिय रिती है इस रिती के अंत्रकत हमने विस्तार अंतर चतूर तक विस्तार और सत्मक विस्तार रिती का अधिन किया था सीमा रिती के अंत्रकत हमने विस्तार रिती, अंतर चतूर तक विस्तार रिती और सत्मक विस्तार रिती का अधिन किया था अपकिरण ग्याद करने की दूसरी ग्याद की रिती है विचलन माद्दे रिती इस रिती के अंत्र गते चतुर तक विचलन माद्दे विचलन परमाफ विचलन और अन्य जो रिती है अन्य रितीओं में हम गनक सूत अत्यता प्रतु सिर्षतव और माद्दे अंत्र का अद्यन करते हैं सबसे पहले हम विचलन माद्दे रिती के अंत्र का ते जो सबसे पहले रिती आती है वो है चतुर तक विचलन लिती जिसका अध्यन हम इस वीडियो में करेंगे तर्तिय चतुर्थक और पर्तम चतुर्थक के अंत्र के आधे को चतुर्थक विचलन या आर्द अंत्र चतुर्थक के विश्थार खेते हैं चतुर्थक विचलन क्या होता है Q3 यानि तर्तिय चतुर्थक और पर्तम चतुर्थक इन दोनों के अंत्र को अगर दो से वाजित कर दे तो अमें चतुर्थक विचलन का मान ग्यात हो जाता है यहां पर QD चतुर्थक विचलन को Q3 तर्तिय चतुर्थक को और Q1 पर्तम चतुर्थक को चतुर्थक को बताता है इसकी बाद हम देखते हैं चतुर्थक विचलन गुणान को को एपसेंट ओप कवार्टाइल डेविएशन यह इसका मान होता है Q3 माइनिस Q1 अपन Q3 पलस Q1 अब हम चतुर्थक विचलन गुणान को एक संक्यातमक उदारन देखते हैं इस उदारन में हमें अपकिरण का माप चतुर्थक विचलन के मादिम से पूचा जा रहा है यहां पर जो परतम सरेणी हैं उसमें उंचाई दे रखी हैं और DTA सरेणी में बाहर या वैट दे रखा है सबसे पहले हम जो यह पद मुल्ले दे रखे हैं उनको वेवस्तित रूप से जमाएंगे और इनको आरोई करम में रखेंगे जिसे आरोई करम में रखने पर यहां पर परतम जो सरेणी हैं उंचाई उसमें जो सबसे चोटा मुल्ले उसको पहले रखेंगे फिर उसके बाद वो उससे ज्यादा वाले मुल्ले को रखेंगे तो यहां पर सबसे चोटा मुल्ले पच्पन तो यहां नहीं रख दिया फिर पच्पन से अधिक संक्या को रखा इस तरह से अमने इसको भरते करम में रख दिया इसी तरीके से दूसरी जो स्रेणी है बाहर उसको भी हमने बढ़ते करम में या आरोई करम में व्यवस्तित कर दिया इसके बाद हम यहाँ पर Q1 और Q3 का मान ज्याद करेंगे क्योंकि ये वेक्तिक स्रेणी है हम जानते कि वेक्तिक स्रेणी और खंडित स्रेणी में Q1 का मान जब हम निकालते हैं तो वहाँ पर N प्लस 1 का प्रियोग करते हैं जबकि एकंडी स्रेणी में जहाँ पर वरकांतर दे रखे होते हैं, वहाँ पर हम केवल N का परियोगी करते हैं, चुकि यह एक विक्टिकस स्रेणी है, इसलिए हम इसमें N पलस 1 का परियोग करेंगे तो Q1 बराबर Size of, यहाँ पर संक्या है, 1, तो 1 रख दिया, फिर आगे N पलस 1, चुकि यह यहाँ पर चतुर तक निकालना हमें, यह चतुर तक पूछ रहा है, तो चतुर तक स्रेणी को चार बराबर बाबुमें वाजिते करती हैं, इसलिए हम इसमें नीचे, चार से वाजिते कर देंगे, और यह दिया हम पंचमक की ग्यात करते हैं, तो 5 आज आते हैं, और सत्मक अगर हमें ग्यात करना होता है, तो यहाँ पर नीचे 100 रख देते हैं, तो यहाँ पर हमें पर्थम सतुलता के ज्याद करना है तो यहाँ पर हमने रख दिया साइजोग वन एन प्लस वन अपॉन फोर्थ आइटम यहाँ पर एन हमारा होगा पदों के सिंख्या यह नि इसमें एन होगा यह हम गिलनेंगे आपर एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नू, दस, ग्यार पदों के सिंख्या हमारी है ग्यार है तो हम इसमें जिसे यहाँ पर एन आ गया हमारा ग्यार है तो यहाँ मान रख देंगे वन ग्यार है प्लस वन अपॉन फोर तो यह हमारा होगा ग्यारा और एक हमारा होगा यहां पर येक है ग्यारा और एक बारा बारा को एक से उना किया तो बारा फिर ये चार अन्त में हमें पराप हो जाएगा त्री तीसरा पद न त्री दा आइटम यानि तीसरे पद या तीसरा पद मुल्य इसके बाद हम जो तीसरा पद मुल्य है यहां पर परतम स्रेणे में जो तीसरा पद मुल्य है वो ही हमारा क्या होगा Q1 यहां पर तीसरा पद मुल्य है 58 तो यह हमारा हो गया Q1 इसी तरह से हम जो second स्रेणी है उसमें हम Q1 का मान निकाल सकते हैं प्रत्म स्रेणी में हमने Q1 का मान ग्याद कर लिया अब हम ग्याद करते हैं Q3 का तो Q3 के लिए भी हम वोई जो फॉर्मूला वोई फॉर्मूला इसमें यूज करेंगे जैसे Q3 साइजोब यहाँ पर संक्यात तीन है तो यह हम तीन रहें यहाँ रख देंगे फिर N पलस 1 अपोन 4 तो यहाँ पर यहाँ पर तीन है और N है ग्याद है तो यह हो गए 12 इंटू 3 करेंगे तो यह हमें पराफ्त हो जाएगा 36 फिर 4 तो अमारा मान पराफ्त हो गया 9 नाइन्थ आइटम तो नववा जो पद है वो है यहाँ पर अमारा 54 तो नववे पद का मुले क्या है 54 तो यह हमारा Q3 जाद हो गया फिर हम अब हमें निकालना है चतूर तक विचलन तो चतूर तक विचलन के लिए हम क्या गरते हैं Q3 माइनस Q1 यानि Q3 माइनस Q1 यहाँ पर Q3 का जो माहन है वो यहाँ पर यह गलत दे रखा है 90 पद का मुले यहाँ पर 54 दे रखा है जबकि होना चाहिए था 64 जिसी यहाँ पर यह 64 है 54 तो इस रेणिम कहीं है नहीं तो यहाँ पर यह गलती से 54 यहाँ पर लिख रखा है इसे आप सही कले ना यह 64 है तो यह हमारा Q3 का मान होगा 64 अब इसके आदार पर हम चतूर तक विचलन निकाल सकते हैं जैसे यहाँ पर परतम स्रेणी में चतुरतक विचलन होगा, Q3-Q1, हैनि 64 में से हम 58 माइनस करेंगे, तो अमारा परतम स्रेणी का चतुरतक विचलन होगा, 64 में से 58 उनको माइनस किया तो 6, तो यह हमारा परतम स्रेणी का चतुरतक विचलन ग्यात हो जाएगा, इसी तरह से हम DTA स्रेणी का चतुरतक विचलन निकाल सकते हैं, उसके लिए भी हम वही परकरिया अपनाएंगे, सबसे पहले तो जो स्रेणी दे रखिया है, उनको आरोई करम में व्यवस्तित करेंगे, फिर उसके बाद में हम Q1 का मान निकालेंगे, तो Q1 के मान के लिए हम साइजोब, यहाँ पर 1 है संक्या, तो 1 रख दी, फिर N पलस 1 अपन फोर्थ आइटम, यह कर दिया हमने, फिर यहाँ पर N, यहाँ पर 2 की संक्या है, ग्यार है, टोटल, तो 11 पलस 1 अपन फोर्थ तो यह 12, क्योंकि 12 को एक से गुना करेंगे, तो 12 आएँगे, 12 के बाद में फिर 12 को 4 से उभाजित करेंगे, तो मान आगया हमारा 3, अब जो दीतिये सरेणी है, उसमें तीसरे पद का मुल्य जो भी है, वो हम निकालनेंगे, यहाँ तीसरे पद का Q1 आगया, Q1 नमारा आगया, 112, अब हम Q3 का मान ज्याद करेंगे, तो इसमें Q3 का मान ज्याद करेंगे, तो यहाँ Q3 रख देंगे, तो साई जो यहाँ 3 है संक्या, तो यहाँ 3 रख दिया हमने, फिर N पलस 1 अपन फोर्थ आइटम, तो यहाँ पर N 11 है, यहाँ हमने एक 12 और 3, 36, 37 में फिर 4 का हम भाग देंगे, तो हमें प्राप्त होगा 9, तो नव्य पद का मुल्य देती है स्रेड़ी में क्या है, हमारा 127, नव्य पद का मुल्य क्या है, 127, तो ये 127 है, वो हमारा क्या हो गया, Q3, 127 हमारा क्या है, Q3, फिर उसके बाद में हम चत्रुतक विचलन निकालनेंगे, चत्रुतक विचलन क्या होगा, Q3 माइनस Q1, तो 127 में से माइनस कर देंगे, हम 112, तो हमारा जो मान है वो होगा 15 है, तो देती है स्रेड़ी में चत्रुतक विचलन क्या होगा, 15 है, अब इसके ब बाद में हम दोनों सरेणियों में चतुर तक विचलन गुणांग निकाल सकते हैं यहां पर क्यों चतुर तक विचलन गुणांग निकाल रहा है हमने चतुर तक विचलन भी निकाल ला था भी तो यहां पर सबसे पहले हम जो उंचा ही है उसका चतुरू तक विचलन गुणांग निकालेंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे को अपिसेंट ओप QD तो यह Q3 माइनस Q1 Q3 पलस Q1 तो परतम स्रेड़ी में हमने Q3 का माण निकाला था 64 और Q1 का माण निकाला था 58 तो यह 64 में से माइनस करेंगे 58 तो यह हमें प्राफ्त होगा 6 और इनको जब 64 और अठावन कम जोडेंगे तो यह हमें प्राफ्त होगा 122 तो यह मान हमें मिल जाएगा 0.09 यह परतम स्रेड़ी का चतुर तक विचलेंग गुणांग ग्यात होगा इससे तरह से हम दीते स्रेड़ी का चतुर तक विचलेंग गुणांग निकाल देंगे जैसे यहाँ पर Q3 दीते स्रेड़ी का है 117 उसको माइनस कर दिया Q1 को तो Q1 का माने 112 है नीचे हमने इन दोनों को जोड़ दिया Q3 प्लस Q1 इनको नीचे जोड़ देते हैं और उपर इनको Q3 में से Q1 को गठा देते हैं तो यहाँ पर दीत्य शरणी का इस तरह से मान रखने पर अंत में हमें परावत हुथा पंदर नीचे दोनों को जोड़ा 249 पंदर में 249 का जब भाग देते हैं तो अंत में आन परावत हुथा पोइंट 0,6,3 यहाँ पर चतुरत कविचलन गुणान का परतम स्रेणी में 0,049 और दीत्य स्रेणी में 0,064 इस तरह से हम चतुरत कविचलन और उसके गुणान का परिकलन कर सकते हैं इसके बाद हम देखते हैं चतुरत कविचलन के गुणान को चतुरत कविचलन का पहला गुणे कि यह सरल होता है दूसरा जो गुणे इसका यह कै है? चरम मुल्यों का इस पर नुनतम परवाव पड़ता है तीसरा है यह मद्दे भाग का अपकिरन होता है मद्दे भाग का अपकिरन ग्याद करने में अब इसके कुछ दोस है, पहला दोस है, स्रेणी की बनावट का ठीक पता नहीं चलता है, दूसरा सभी मुल्यों पर आधारित नहीं है, तीसरा इसका बीजगर्णी तिये विवेचन नहीं हो सकता, और चोता है इसका सिमित परियोग होता है अब हम इसके बाद अगले वीडियो में हम माद्धे विछलन रित्ति का अद्धेन करेंगे